बॉलीवुड में अभिनेताओं और अभिनेत्रियों की शादी को लेकर बहुत चर्चा होती रहती है। कुछ ने एक बार शादी की है, जबकि कुछ ने एक से अधिक बार। यहाँ कुछ प्रसिद्ध बॉलीवुड हस्तियों के विवाह की जानकारी दी जा रहा है। दस नंबर पर Dharmendra ने दो बार शादी की। पहली पत्नी प्रकाश कौर हैं, जिनसे उन्होंने उन्नीस सौ चौवन में शादी की था। बाद में उन्होंने 1980 में हेमा मालिनी से शादी की, लेकिन इसके लिए उन्हें अपना धर्म बदलना पड़ा था, क्योंकि उस समय भारतीय कानून के अनुसार एक से अधिक शादी अवैध थी। नौ नंबर पर Aamir Khan ने दो बार शादी की है। पहली शादी रीना दत्ता से 1986 में हुआ था, जिसे बाद में वे तलाकशुदा हो गए। उन्होंने 2005 में किरण राव से दूसरी शादी की, लेकिन 2021 में उन्होंने अपने अलग होने की घोषणा की। आठ नंबर पर अमिताभ बच्चन ने अपने जीवन में एक बार शादी की है। उन्होंने 3 जून 1973 को जया भादुड़ी, जो अब जया बच्चन के रूप में जानी जाती हैं, से शादी की। जया बच्चन एक प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री हैं और वर्तमान में वह राजनीति में सक्रिय हैं। दोनों के दो बच्चे हैं। सात नंबर पर शाहरुख खान ने अपने जीवन में एक बार शादी की है। उन्होंने 25 अक्टूबर 1991 में गौरी खान से शादी की थी। गौरी खान एक फैशन डिजाइनर, फिल्म प्रोड्यूसर और अभिनेत्री हैं। उनके दो बच्चे हैं। छह नंबर पर mithunchakraborty ने अपने जीवन में तीन बार शादी की है। उनकी पहली पत्नी साल उन्नीस सौ उनासी में हेलना ल्यूक से शादी की थी, लेकिन शादी के कुछ महीने बाद ही दोनों का तलाक हो गया। योगिता बाली योगिता बाली के साथ उनकी दूसरी शादी हुई थी। उन्होंने अभिनेत्री श्रीदेवी से तीसरी शादी की था, लेकिन उसका अधिकांश समय नहीं चला। पांच नंबर पर सैफ अली खान ने दो बार शादी की है। पहली शादी अमृता सिंह से उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई, जिससे उनका तलाक हो गया। बाद में उन्होंने 2012 में करीना कपूर से शादी की। चार नंबर पर बोनी कपूर ने अपने जीवन में दो बार शादी की है। उन्होंने पहली शादी मोना शौरी से की थी। मोना से उनके दो बच्चे हैं, अर्जुन कपूर और अंशुला कपूर। श्रीदेवी बाद में बोनी कपूर ने प्रसिद्ध अभिनेत्री श्रीदेवी से विवाह किया। श्रीदेवी से उनकी दो बेटियां हैं, जाह्नवी कपूर और खुशी कपूर। तीन नंबर पर संजय दत्त ने अपने जीवन में कुल तीन बार शादी की है। संजय दत्त ने पहली बार उन्नीस सौ सत्तासी में अभिनेत्री ऋचा शर्मा से शादी की। इस विवाह से उनकी एक बेटी त्रिशला दत्त है। दुर्भाग्यवश ऋचा शर्मा का उन्नीस सौ छियानवे में ब्रेन ट्यूमर के कारण निधन हो गया। संजय दत्त ने दूसरी शादी सोशलाइट और मॉडल रिया पिल्लई से उन्नीस सौ अट्ठानवे में की।
हालांकि यह शादी ज्यादा दिन तक नहीं चली और उन्होंने तलाक ले लिया। संजय दत्त ने तीसरी और मौजूदा पत्नी मान्यता से 2008 में शादी की। दो नंबर पर कमल हासन ने अपने जीवन में तीन बार शादी की है। कमल हासन ने पहली शादी वाणी गणपति से 1978 में की थी। वाणी एक नृत्यांगना थीं। यह विवाह लगभग 10 वर्षों तक चला। इसके बाद वे अलग हो गए। उन्होंने दूसरी शादी अभिनेत्री सारिका ठाकुर से की। उन्होंने 1988 में शादी की। हालांकि उन्होंने उससे पहले ही साथ रहना शुरू कर दिया था। सारिका से उनकी दो बेटियां हैं, श्रुति हासन और अक्षरा हासन। कमल और सारिका का विवाह 2004 में समाप्त हो गया। हालांकि कमल हासन और गौतमी तदिमल्ला ने कभी आधिकारिक रूप से शादी नहीं की। वे लंबे समय तक एक साथ रहे। गौतमी एक अभिनेत्री हैं और उन्होंने 2005 में कमल हासन के साथ अपना जीवन साझा करना शुरू किया। वे 2016 में अलग हो गए। एक नंबर पर किशोर कुमार ने अपने जीवन में कुल चार बार शादी की थी। उनकी पहली शादी 1950 में बंगाली अभिनेत्री और गायिका रूमा गुहा ठाकुरता से हुई थी। दूसरी शादी किशोर कुमार ने 1960 में प्रसिद्ध अभिनेत्री मधुबाला से शादी की। यह शादी बहुत चर्चित रही, लेकिन मधुबाला की उन्नीस सौ उनहत्तर में असमय मृत्यु तक दोनों का साथ चला। उनकी तीसरी शादी 1976 में अभिनेत्री योगिता बाली से हुई, लेकिन यह विवाह ज्यादा समय तक नहीं चला। किशोर कुमार ने अपनी चौथी और अंतिम पत्नी अभिनेत्री लीना चंदावरकर से 1980 में शादी की। उनकी इस शादी से एक बेटा सुमित कुमार है। ये जानकारी आमतौर पर उपलब्ध है और समय के साथ विवाह संबंधी परिस्थितियां बदल सकती हैं। इसलिए नवीनतम जानकारी के लिए हमेशा ताज़ा स्रोतों को देखना बेहतर होता है।